So hello guys, ये बात है उन्नीस सौ की, जब कोई ग्रेजुएट भी हो जाता था तो वो भी एक बड़ी बात मानी जाती थी। पर उस समय एक इंसान ने बी ए, दो M A, P H D, M S C, law की पढ़ाई, D S C, D dot litt जैसी डिग्रीज हासिल की, जिनकी लिखी किताब waiting for a visa Columbia University में टेक्स्ट बुक के रूप में यूज़ की जाती है। जिन्होंने India का कॉन्स्टिट्यूशन लिखा जो दुनिया का सबसे बड़ा कॉन्स्टिट्यूशन बना। आज मैं आपसे उन्हीं की बायोग्राफी शेयर करने जा रहा हूँ, डॉक्टर Babasaheb Bhimrao Ambedkar. Ambedkar ji का जन्म चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे को मध्य प्रदेश के इंदौर ज़िले के महू नगर, जिसे अब डॉक्टर ambedkar नगर भी कहा जाता है, वहाँ हुआ। इनकी माँ का नाम भीमाबाई ambedkar और पिता का नाम रामजी मालोजी सकपाल है, जिन्होंने अपनी मेहनत से सूबेदार पद हासिल किया। बाद में वह अपने परिवार के साथ सतारा में आकर रहने लगे। ambedkar उनकी चौदहवीं व अंतिम संतान थे। उनका परिवार महाराष्ट्र के रत्नागिरी के अंबाड़वाड़े गांव का निवासी था। सबसे छोटे होने के कारण सब उनको प्यार करते थे, लेकिन वो महार जाति के थे, जो उस समय अछूत मानी जाती थी, जिसके कारण उन्हें बहुत अपमान और कष्ट झेलना पड़ता था। इनफैक्ट नीची जाति के लोगों को स्कूल जाने की अनुमति भी नहीं थी। पर उनके पिता ने ambedkar की पढ़ाई के प्रति अटूट लगन देख के उन्हें जैसे तैसे करके स्कूल में दाखिला दिलवाया। उनके पिता ने स्कूल में उनके ओरिजिनल सरनेम सकपाल की जगह अंबाड़वाड़ेकर लिखाया, जो उनके गांव अंबाड़वाड़ेकर से सिमिलर था, क्योंकि कुछ लोग अपने गांव के नाम से ही अपना उपनाम रखते हैं। पर बाद में उनके एक ब्राह्मण टीचर कृष्ण केशव ambedkar, जिनका ambedkar के प्रति बहुत लगाव था, उन्होंने अंबाड़वाड़ेकर हटाकर अपना सरल सरनेम ambedkar जोड़ा था। पर ambedkar और उनके बड़े भाई को सभी छात्रों से अलग एक कोने में एक बोरे पर बिठाया जाता था और वो बोरा भी उन्हें घर से लाना पड़ता था। इनफैक्ट उन्हें पानी पीने के बर्तन को छूने की भी इजाज़त नहीं थी। पानी पिलाने के लिए एक आदमी रखा हुआ था जो उनके हाथों पर पानी डालता था, तब जाके उन्हें पानी पीने को मिलता था। और जब वह आदमी नहीं होता था तब उन्हें प्यासा ही रहना पड़ता था। पर ambedkar छुआछूत को नज़रअंदाज करके अंग्रेजी की चौथी कक्षा की परीक्षा में उत्तीर्ण हुए। उस वक्त अछूतों में यह बात कोई सामान्य बात नहीं थी, इसलिए अछूतों के बीच यह एक सार्वजनिक समारोह के रूप में मनाया गया। और उनके परिवार के एक मित्र, जो एक लेखक भी थे, उन्होंने ambedkar को खुद की लिखी किताब बुद्ध की जीवनी गिफ्ट की। तब उन्होंने पहली बार गौतम बुद्ध और उनके धर्म को जाना। उसके बाद मुंबई जाकर उन्होंने अपनी पढ़ाई जारी रखी और उन्नीस सौ सात में अपनी मैट्रिक परीक्षा में उत्तीर्ण हुए। दूसरे साल ही उन्हें एल्फिंस्टन कॉलेज में एंट्री मिल गई और उन्नीस सौ बारह में अर्थशास्त्र और राजनीतिक विज्ञान में बी ए की डिग्री हासिल की। फिर वह बड़ौदा राज्य की सरकार के साथ काम करने लगे। कुछ ही समय बाद वह अपने बीमार पिताजी को देखने गए, जिनका दो फरवरी उन्नीस सौ तेरह को निधन हो गया।
उन्नीस सौ तेरह को ही वह अमेरिका में पढ़ने गए। उन्हें बड़ौदा राज्य के राजा सयाजी राव गायकवाड़ तृतीय द्वारा एक योजना से उन्हें न्यूयॉर्क में कोलंबिया यूनिवर्सिटी में पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए पर मंथ साढ़े ग्यारह डॉलर स्कॉलरशिप भेजी जाती थी, जहां उन्नीस सौ पंद्रह में उन्होंने अर्थशास्त्र और अन्य सब्जेक्ट में एम ए की डिग्री हासिल की। बाद में उन्नीस सौ सत्ताईस को पी एच डी की डिग्री हासिल की। इस दौरान उन्होंने तीन रिसर्च वर्क भी किए। तीन साल के लिए मिली स्कॉलरशिप का यूज़ उन्होंने दो साल में ही अमेरिका में अपना सिलेबस कंप्लीट कर लिया। इसके बाद उन्नीस सौ सोलह में वह लंदन गए, जहां उन्हें लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में एंट्री मिल गई और वहां अर्थशास्त्र में अपनी थीसिस पर काम करना चालू किया। पर स्कॉलरशिप खत्म होने के कारण उन्हें बीच में ही मजबूरन वापस लौटना पड़ा। फिर चार साल के लिए अपनी थीसिस कंप्लीट करने के लिए उन्हें लंदन जाने की अनुमति मिल गई। उसके बाद वहां बड़ौदा राज्य की सरकार की सेवा करने के लिए सेना सचिव के रूप में काम करने लगे, पर छुआछूत के अत्यधिक अत्याचार के कारण उन्हें नौकरी छोड़नी पड़ी। इसके बाद उन्होंने कई सारी जॉब की और उन्नीस सौ बीस में कोल्हापुर में साहू महाराज और अपने मित्र और अपनी बचत से उन्हें एक बार फिर लंदन जाने का मौका मिला। फिर उन्नीस सौ इक्कीस में उन्हें एम एस सी और उन्नीस सौ बाईस में बैरिस्टर एट लॉ की डिग्री मिली। उन्नीस सौ तेईस में उन्हें डी एस सी की उपाधि मिली। जब वह उन्नीस सौ अट्ठारह में प्रोफेसर बने तब दूसरे प्रोफेसर के छुआछूत के बर्ताव के कारण उन्हें यहाँ भी पानी पीने में बहुत दिक्कतें आई। इसके बाद उन्होंने छुआछूत को ख़त्म करने के लिए संघर्ष किया। उन्होंने दलित और अन्य धार्मिक समुदायों के लिए वकालत की। बॉम्बे उच्च न्यायालय में उन्होंने अछूतों की शिक्षा पर जोर दिया और बीस जुलाई उन्नीस सौ चौबीस को बहिष्कृत हितकारिणी सभा की स्थापना की। उन्होंने आंदोलन, सत्याग्रह और जुलूसों से पेयजल को सभी वर्गों के लिए खुलवाने का संघर्ष किया। अछूतों को मंदिर में जाने के अधिकार दिलाने के लिए संघर्ष किया। उन्नीस सौ सत्ताईस को एक सम्मेलन में उन्होंने प्राचीन पाठ और मनुस्मृति, जो छुआछूत और जाति भेदभाव का समर्थन करती है, उसे औपचारिक रूप से जला दिया। पच्चीस दिसंबर उन्नीस सौ सत्ताईस को उन्होंने हजारों अपने लोगों के सामने मनुस्मृति की प्रतियां जलाई। उन्नीस सौ तीस में आम्बेडकर ने कालाराम मंदिर सत्याग्रह चालू किया, जिसमें करीब पंद्रह हजार लोग, महिलाएं और पुरुष शामिल थे, जो भगवान के दर्शन के लिए चले थे, पर ब्राह्मण अधिकारियों द्वारा गेट बंद कर दिए गए। आम्बेडकर ने प्रथम गोलमेज सम्मेलन में पहली बार अपनी राजनीतिक दृष्टि को दुनिया के सामने रखा। अछूतों में बढ़ती लोकप्रियता के कारण उन्हें उन्नीस सौ तीस में दूसरे गोलमेज सम्मेलन में आमंत्रित किया गया, जहां उन्होंने अछूतों की एक अलग निर्वाचिका की मांग की और gandhi जी से उनकी बहस भी हुई। gandhi जी ने कहा, अछूतों को अलग निर्वाचिका देने से हिंदू समाज अलग हो सकता है। उन्होंने छुआछूत को हिंदू समाज से भुलाने के लिए कुछ समय की मांग की, पर बहुत समय बीतने के बाद भी छुआछूत खत्म नहीं हुआ। इस कारण उन्नीस सौ बत्तीस में ब्रिटिश सरकार ने आम्बेडकर से सहमति जताते हुए पृथक निर्वाचिका देने की घोषणा की। इस पृथक निर्वाचिका में दलित वर्गों को दो वोट का अधिकार दिया, जिसमें एक वोट से दलित अपना प्रतिनिधि चुन सकता है और दूसरे से अन्य वर्ग का प्रतिनिधि चुन सकता है। और gandhi जी ने यह घोषणा सुनते ही प्रधानमंत्री को पत्र लिखा इसे बदलने के लिए। कोई रिप्लाई न आने के कारण उन्होंने मरण व्रत रखा। ambedkar को शुरू में कोई फर्क नहीं पड़ा, उल्टा उन्होंने gandhi जी के खिलाफ ही कहा, पर gandhi जी की तबीयत बिगड़ती गई और जनता के दबाव के कारण और ambedkar जी को झुकना पड़ा। इसलिए वह येरवडा जेल में gandhi जी से मिलने गए और उनके बीच एक समझौता हुआ जो बाद में punapact के नाम से जाना गया, जिसमें ambedkar ने पृथक निर्वाचिका के अधिकार को छोड़ दिया, लेकिन अठहत्तर आरक्षित सीटों को बढ़ाकर एक सौ अड़तालीस करवाई और अछूतों की शिक्षा के लिए पर्याप्त राशि नियत कराई और बिना कोई भेदभाव के नौकरी की भर्ती को सुनिश्चित किया। दस बारह साल तक हिंदू समाज को सुधारने के लिए ambedkar जी ने कई प्रयत्न किए, लेकिन हिंदुओं का हृदय परिवर्तन नहीं हुआ, उल्टा उनके खिलाफ ही गए। और बाद में उन्होंने कहा, हमने हिंदू समाज में समानता का स्तर प्राप्त करने के लिए हर तरह के प्रयत्न और सत्याग्रह किए, परंतु सब निरर्थक सिद्ध हुए। हिंदू समाज में समानता के लिए कोई स्थान नहीं है। हिंदू समाज का मानना था मनुष्य धर्म के लिए है, पर ambedkar का मानना था धर्म मनुष्य के लिए है। वह कहते हैं कि ऐसे धर्म का कोई मतलब नहीं जिसमें मनुष्य का कोई मूल्य नहीं है। ऐसा धर्म जो अछूतों को शिक्षा प्राप्त करने नहीं देता, नौकरी में बाधा पहुंचाता है, अपमान और कष्ट देता है, यहाँ तक कि पानी पीने को नहीं मिलता, ऐसे धर्म का कोई मतलब नहीं। ambedkar ने तय किया कि वह हिंदू धर्म त्याग देंगे। तेरह अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतीस को नासिक के निकट येवला में एक सम्मेलन में बोलते हुए ambedkar ने धर्म परिवर्तन करने की घोषणा की और कहा, हालांकि मैं एक अछूत हिंदू के रूप में पैदा हुआ हूँ, लेकिन एक हिंदू के रूप में हरगिज नहीं मरूंगा। ambedkar ऐसे धर्म को नहीं चुनना चाहते थे जो जाति भेदभाव, छुआछूत, अंधविश्वास, पाखंड इत्यादि चीज़ों से जकड़ा हुआ हो। ambedkar ने धर्म परिवर्तन की घोषणा करने के बाद इक्कीस वर्ष तक के समय के बीच उन्होंने विश्व के सभी प्रमुख धर्मों का गहरा अध्ययन किया और आखिरी में उन्हें बौद्ध धर्म पसंद आया, क्योंकि बौद्ध धर्म अंधविश्वास की जगह बुद्धि का प्रयोग करता है, प्रेम और समानता की शिक्षा देता है। भारत को आज़ादी मिलने के बाद पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को कांग्रेस की नई सरकार अस्तित्व में आई, जिसने ambedkar को देश के पहले कानून एवं न्याय मंत्री के रूप में सेवा करने के लिए आमंत्रित किया। ambedkar जी ने उन्हें स्वीकार किया। ambedkar जी ने साठ देशों के संविधानों को पढ़ा था। ambedkar को भारत के संविधान का पिता भी कहा जाता है। संविधान सभा द्वारा छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को संविधान अपनाया गया। ambedkar जी ने अर्थशास्त्र पर तीन किताबें लिखी, Administration and Finance of the East India Company, the Evolution of Provincial Finance in British India, the Problem of the Rupee, its origin and its solution, जिसके आधार पर भारतीय रिजर्व बैंक बना। भारतीय रिजर्व बैंक ambedkar के विचारों पर आधारित था। उन्नीस सौ चालीस के अंत में उनकी तबीयत बिगड़ने लग गई। वह नींद के अभाव से पीड़ित थे। उनके पैरों में न्यूरोपैथिक दर्द था। वह इंसुलिन और होम्योपैथिक की दवाएं ले रहे थे। फिर वह इलाज के लिए बॉम्बे गए और वहां डॉक्टर शारदा कबीर से मिले, जिनके साथ उन्होंने पंद्रह अप्रैल अठारह सौ अड़तालीस को नई दिल्ली में अपने घर पर विवाह किया। उन्नीस सौ अड़तालीस से ambedkar मधुमेह से पीड़ित थे। राजनीतिक मुद्दों से परेशान ambedkar जी का स्वास्थ्य बद से बदतर होता चला गया। अपनी अंतिम किताब भगवान बुद्ध और उनका धम्म को पूरा करने के तीन दिन बाद छह दिसंबर उन्नीस सौ छप्पन को ambedkar जी का निधन हो गया। हर वर्ष Ambedkarjayanti पर सार्वजनिक अवकाश रखा जाता है। उन्नीस सौ नब्बे में उनके निधन के बाद उन्हें भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया। ambedkar जी का संदेश था, शिक्षित बनो, संगठित बनो, संघर्ष करो। ambedkar जी ने तीन महान लोगों को अपना गुरु माना था, गौतम बुद्ध, संत कबीर और महात्मा ज्योतिराव फुले। उनके तीन उपास्य ज्ञान, स्वाभिमान और शील। उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपका वक्त बर्बाद नहीं हुआ होगा, तो प्लीज़ इसे लाइक करें, इस वीडियो को शेयर करें ताकि यह जानकारी सीमित न होकर और लोगों तक पहुँचे। हमें सपोर्ट करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर कोई जानकारी मुझसे छूट गई हो तो प्लीज़ उसे कमेंट के ज़रिए हमारे साथ शेयर करें। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका धन्यवाद।